फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर आलू की सब्ज़ी। तो इसको हमने कैसे बनाया है, आप सब लोग वीडियो को पूरा वॉच करिए। पसंद आती है तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब भी करना फ्रेंड्स। तो मटर को हमने छील लिए हैं, आलू को हमने कट करके धो लिए हैं, टमाटर को भी हमने कट कर लिया है, प्याज को कट कर लिया है, अदरक और लहसुन को कूट लिया है। तो अब बनाना शुरू करते हैं।
अब हम
गैस को ऑन करेंगे। गैस पे हम कढ़ाई रखेंगे। जब कढ़ाई हमारी गर्म हो जाएगी तो हम इसमें तेल डालेंगे। सरसों का तेल हम डाल रहे हैं, आप चाहें तो रिफाइंड से भी बना सकती हैं इस सब्ज़ी को। तेल हमारा जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे कटे हुए हरी मिर्च और प्याज। तो हरी मिर्च भी हमने ले ली थी दो तीन, तो ये हमने हरी मिर्च भी लंबी पीस में काट ली है और प्याज भी डाल दिया है। अब हम इसको चलाते रहेंगे, गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको भूनेंगे। जब प्याज हमारे अच्छे से पक जाएंगे, गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो हम डालेंगे मसाले। मसाले में हमने लिया है दो चम्मच धनिया, आधा चम्मच गरम मसाला और हल्दी पाउडर है आधा चम्मच और आधा चम्मच हमने लाल मिर्ची भी ले ले ली है। तो ये हम डाल देंगे और इसको भूनते जाएंगे। मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें पानी भी डाल देंगे ताकि मसाला हमारा जलने ना पाए। पानी डाल के भी हम मसाले को थोड़ी देर ऐसे ही पकाएंगे। जब मसाला हमारा पकने लगेगा तो हम टमाटर डाल देंगे। टमाटर को भी हम अच्छे से चलाते रहेंगे और इसमें डालेंगे हम नमक स्वादानुसार ताकि टमाटर हमारा जल्दी से गल जाए। तो हमने नमक डाल दिया है स्वादानुसार और अब हम इसको चलाते रहेंगे। जब तक हमारा टमाटर गल नहीं जाता है तब तक हम इसको पकाते रहेंगे। टमाटर हमारे गल चुके हैं और अब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई सब्जी, जो हमने सब्जी काट के रखी थी, इसको भी हम डाल देंगे और इसको भी हम थोड़ी देर के लिए भूनते रहेंगे। ये सारी सब्जी हमने तीन पानी में धुली है फ्रेंड्स, आप भी इसको धुल लेना क्योंकि आजकल नया आलू आ रहा है और इसमें बालू भी रहती है। तो सब्जी को अच्छे से धोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो सब्जी में बालू खिसकने लगेगी। तो आप आलू को खूब अच्छे से धोइए। ये हमारा नया आलू है, हम नए आलू से बना रहे हैं सब्जी। तो देखिए हमारी सब्जी से तेल छूटने लगा है, मसाला हमारा खूब अच्छे से पक गया है, अच्छी अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है सब्जी से। अब हम इसमें डाल देंगे पानी।
तो पानी आप अपने स्वादानुसार डालिएगा। ग्रेवी के हिसाब से अगर आप सूखी बनाना चाहते हैं तो पानी कम रखिए और अगर आप ग्रेवी वाली बना रहे हैं तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा डाल दीजिए। दो कटोरी के करीब पानी डाल दीजिए आप। हम इसमें दो कटोरी पानी डालेंगे क्योंकि हमें ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनानी है। हमने पानी डाल दिया है और अब हम इस पर ढक्कन लगा देंगे, इसको ढक देंगे। तीन चार मिनट के लिए हम इसको ऐसे ढककर पकाएँगे। पाँच मिनट के बाद हम फिर से ढक्कन को उठा लेंगे और सब्जी को चला देंगे। चलाने के बाद हम इस पर दोबारा फिर से ढक्कन लगा देंगे क्योंकि अभी सब्जी हमारी पकी नहीं है। अभी ग्रेवी भी बहुत ज़्यादा है, इसलिए हम इसको फिर से ढक देंगे। फिर हम इसको चार मिनट के बाद ढक्कन हटाएँगे तो देखेंगे हमारी ग्रेवी गाढ़ी हो चुकी है और अब हम इसको थोड़ी देर के लिए यूँ ही खुला पकाएँगे, ढक्कन नहीं लगाएँगे। अब देखिए हमारी ग्रेवी गाढ़ी हो चुकी है तो अब हम गैस को बंद कर देंगे। कटा हुआ धनिया हम ऊपर से डाल देंगे। हमारी सब्जी बनकर तैयार है। धनिया डालकर हम चला देंगे इसको और हम गैस से नीचे उतार कर कढ़ाई रख देंगे। हमारी सब्जी बनकर तैयार हो गई। तो अब हम इसको नीचे उतारेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी सब्जी का कलर कितना प्यारा आया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you.